3 balls are drawn at a random एक की साथ एक से ज़्यादा चीज़े निकाली जाती है ना ऐसे हां डाला और अहां मुठी भर के कुछ निकाला तो यहां combination लगता है क्लेर है बच्चे और अगर red ball है तो red ball ये आजाए दो red ball और एक other ball आजाए तो दो red ball के order में क्या फर्क पड़ता है कि दो red ball पहले ये दूसरा बो दूसरा ये पहले ये आला हाथ में आपके है उससे फिर निबढ़ता है तो combination कब लगता है जब आप एक बार में चीज़े निकालते हो एक से ज्यादा चीज़े तो हमें क्या अप्लाई होता है combination अप्लाई होता है तो अब box contents three white चलो बाई white कितने three है five red five red and eight blue and eight blue ये है तो total outcomes कितने हो गए तो आपके पास में eight और three eleven और five sixteen a box contains three white five red and eight blue balls if three balls are drawn at random find the probability that all of them are white सारे के सारे क्या हों white हो तीन बोल निकाले तीन हो white हो first part प्रल्टी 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 उस J प्रार्टी ज रोल of them और वाइट तो फेवरेबल आउटकम तोटल आउटकम्स तोटल आउटकम्स तो यहाँ पर आप देखेंगे फेवरेबल आउटकम्स क्या होगा तो फेवरेबल आउटकम में आप क्या निकाल रहे हैं त्री बॉल निकाल रहे हैं कितने में से निकाल रहे हैं आप आप शिक्स्टीन में से त्री बॉल आप निकाल रहे हैं ठीके बच्चे और क्या कर रहा है तो आपके तीनों वाइट होने चीए तो वाइट कितने हैं आपके पास में टोटल त्री यह क्यों लिखा मैंने चीए टोटल वाइट मेरे पास में क्या होता है NCR N मतलब कितने हैं उसमें से कितने आप निकाल रहे हो तो मतलब आपके white कितने आपके पास पर तीन निकाल कितने रहो तीन देस वर ये और total outcomes कितना होगा आपके पास पर तो total outcomes में मिला आपने निकाले कितने हैं NCR कितने में से निकाल रहे हैं 16 में से और कितने निकाल रहे हो 3 इस वर अगर आप प्रविल्टी निकालते हों इस केस में तो 3 factorial 3 factorial into 0 factorial क्योंकि NCR का formula क्या होता है N factorial upon R factorial N minus R factorial मलब उपाले factorial नीचाले factorial दोनों का difference upon 16 factorial 3 factorial 13 factorial अब आपने priority को solve करेंगे तो 3 से 3 कट गया आपके उपार आए 1 ठीक है बच्चे नीचे का आप solve करते हैं इसको 16 15 14 इंटू 13 factorial से क्या जागा 13 factorial cancel जागा this one upon 3 factorial बचेगा and priority of 1 upon 16 इंटू 5 16 इंटू 70 and priority equals to 1 upon यह this one यह इसका priority आएगा clear है बच्चे पता लगा कैसे कर आपने इसको solve कर लो आप simple सी बात आपका one answer आए इसको solve कर लो आप आपका answer आजेगा और divide कर दो simple सी बात है ऐसे कर लो आप separate separate नी तो ऐसे आप टेल्कुरिशन आपो ज़्यादा लगेगी 16C3 अगर solve करते हैं तो 16 factorial upon 13 factorial upon 3 factorial अच्छा 2 से भी divide होगा यह यह 3 factorial 3 into 2 1 upon 560 इसका answer है ठीक है हाँ इसे में अगला पार्ट solve करते है क्या है 2 of them are white उसमें से 2 क्या हो? वाइट हो हम निकाल 3 रहे हैं तो एक कोईसा भी हो सकता है ना दोस में क्या हो? वाइट हो क्या होड़ा हो? just नेक्ट कुशिन देखो चिक है टू आफ देम आर वाइट प्रविल्टी आफ टू आफ देम आर वाइट ठीक है अब सॉल करते हैं यहाँ पर टू आफ देम आर वाइट तो फेवरेबल आउटकम अपन तोटल आउटकम्स फेवरेबल आउटकम्स अपन टोटल आउटकम्स सॉल करेंगे इसको टू आफ देम आर वाइट निकालते हैं टू आफ देम आर वाइट तो थ्री में से टू वाइट का सेलेक्शन करना है बाकी जो एक बोल है दो वाइट होने चाहिए तो बाकी एक बोल आपका वाइट को छोड़के कुछ और होने चाहिए करेंगे दो ही वाइट होने चाहिए तो बाकी का जो तीन बोल निकाल रहे तो दो तो वाइट हो जाएगा बाकी एक कौन होगा वाइट होगा नहीं होगा तो आपके पास में टोटल कितने हैं सिस्टीन बोल से जिसमें से तीन वाइट है तो बाकी का एक बोल वाइट के अलावा किसी में से निकलना जाए, तो बाकी के ये कितना हो गए, तेरा बोल हो गए न, क्लेरे हैं बच्चे, तो एक तो टू वाइट हो गया, एक अधर देन वाइट, अधर देन वाइट निकालोगे तो एक निकालना है आपने, अधर देन व थ्री वे यहाँ है, यहाँ सो, 13C1, 13 factorial, 12 factorial, पहले लिख दोता हम फार्मला क्या है, 13 factorial upon 1 factorial into 12 factorial, लिखेंगे 13 into 12 factorial, नीचे बैठा हुआ है 12 factorial काटने के लिए, तो कितना है, 13, तो भाई, आपके पास में, प्रोडल कितने वे इस हो गए, अगर आप निकालते हो, तो 3 and 13, आपके पास में, और यह, 3 यह होने चाहिए और 13 यह होने चाहिए, तो basically इसका into 13, 39 chances है, क्योंकि आपके पास में यह होना चाहिए, और यह होना चाहिए, end word आजाता है ना बच्चे, तो आपके पास में multiplication theorem रखती है, एंड में, मैं अगर आपसे एक सिंपल सा कोश्य में बोलता हूँ, end का मतलब समझें क्या है, एक तीन बॉटल है, दो टिफन है, तीन बॉटल है, दो टिफन है, क्लेर है बच्चे, इस वन, तो आप, ग्रीन, ब्लू, और रेड, अब आपसे एक बॉटल और एक टिफन, तो कितने हैं, वो आपके पास में एक बॉटल और एक टिफन, क्या का हो सकता है, इस वन, एक, यह हो सकता है, यह हो सकता है, तीन तो यह हो गए, उसके आद यह हो सकता है, यह हो सकता है, तो तीन तो यह हो गए, तो क्ल मिला करके, आपके पास में कितने हो गए, छे हो गए, छे चांसिस हैं आपके, यह तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, कि तीन यहां पर है, ए जा Camdaa जा कि अधिता है गुला हमे में भोटासी तेन वोटल ले लो तो एक टीफ़न ले लो तो किया चांसेज की यह खेंन्त भोटल में से किसी एक के दीक की तो तीन बॉटल या फिर एक टीफन, कोई चीज़ पिक करना है, तो तीन बॉटल या एक टीफन, तो पांच possibilities है, इन में से कोई भी बी पिक हो सकता है, तो यहाँ पर addition theorem लग जाता है, तो जब एक साथ ये भी और वो भी, दोनों ही चाहिए, end, तो multiplication लगता है, इन दोनों में से option नहीं कि यह या फिर यह आने के chances के हैं तो वहाँ पर आपके लिए addition theorem लगता है वहाँ पर हम क्या करते हैं फेवरेबल आउटकम को एड़ करते हैं और इस पर multiplication करते हैं clear है बच्चे तो अगर आप देखते हैं यहाँ पर तो फेवरेबल आउटकम फेवरेबल आउटकम्स यह सब्सक्राइब आपको clear है मैं फिर से क्या कह रहा हूँ एक होता है multiplication theorem एक होता है addition theorem जब हम कोई चीज़ प्रिक करते हैं तो यह और यह यह दोनों चाहिए तो उसमें इसकी probability इसके chances को multiply कर देते हैं और जब optional होता है कि यह और यह इसमें से कोई एक चाहिए तो उसमें हम क्या करते हैं आड़ करते हैं मैंने एक example लिया आपके सामने उसको समझ जाएगा like three tiffan है आपके पास पे तो तीन battle है पाने की different different ball है और टिफेरंट टिफन है तो एक बॉटल और एक टिफन लेके जाना है तो क्या chances हैं तो हो सत्ता है एक यह combination choose करो एक यह करो यह करो één करो तीन तो यह हो गै यह हो सत्ता है यह deben और यह करो तीन यह गै तो उसको है ट्यान भी तो च्छै चान्सिस हो आपगला है तो आन तो एक टिफन गर लेकर आप के जाते हैं तो यहां पर आपके पास में यह बह से लू़े प्रद्चेशन में इसमें उत्लुच इसमें अधो एक जाती एह दिए। अला खा एउक यहों कंपिक करना हो, तो यह कहों Touही कम पार बहूता है तो यहां solve करेंगे आप तो क्या है आपका 3C2 multiply by 13C1 और total outcome क्या होगा total outcomes तो total outcomes में आपको selection कितने करने 3 out of 16 तो 16 factorial वही सेम आजएगा 500 क्या तो पीछे 560 तो यह कितना है मेरे पास में 3 into 13 49 और यह 560 तो priority क्या जाएगा 539 upon 560 clear है बच्चे सब्सक्राइब आपको यह third part शे intéressे यह सकते कुछे हैं और विजर रो शेवेरे अपलो हाँ जी भची एक्फितली वन एस वाइट उसमें से एक वाइट होना चाहिए आपका कि पिली कोशिय नोड करें आप करो हिया आपका निये आप पना कोशिंग गरूप और यहाँ क्या है बच्चे आपको प्रवियल्टी किसके निकाल लिए है एक्जेक्टली वन वाइड तो फॉर्मुला आपको अप्लाई करोगे प्रवियल्टी का फेवरेबल आउटकम्स अपॉन टोटल आउटकम्स इसको अब आप सॉल्व करते हैं तो फ्रवियल्टी फेवरेबल आउटकम्स फेवरेबल आउटकम्स में आपको आता है क्या कर रहा है एक्जेक्टली वन वाइट तो फेवरेबल एक्जेक्टली वन वाइट आप निकाल रहे हैं एक्जेक्टली वन वाइट तो एक्जेक्टली वन वाइट में मच्चे आपके पास में क्या रहेगा क्या वाइट के या वाइट आपके पास में वन थ्री वें आप एक ले रहे हैं जी आपके और वाइट और उसके बाद जो है other than white, क्यों तीन बॉल निकाल रहे हो आप, तो उसमें से सरफ एक ही वाइट होना चाहिए, तो बाकि दो जो है, other than white में से सेलेक्शन करना, इसका मतलब यह है, तो other than white, other than white, तो other than white तो अपको मालो है, टोटल सिक्स्टीन बॉल है, तीन उसमें से white है, तो other than white कितने हुए, 13, तो उस 13 में से दो का सेलेक्शन करना है, तो यहाँ पर अगर आप calculate करते हैं, तो 3 factorial upon 1 factorial into 2 factorial equals to 3 result यहाँ पर है, यहाँ solve करते हैं, तो आपके पास में 13 factorial upon 2 factorial और into 11 factorial, solve करते हैं आप, तो 13 into 12 into 11 factorial तक तो जाएगा ही जाएगा मामला, 2 factorial into 11 factorial, यह तो कट गया और यह आपके पास हैं, तो यहाँ पर 72 ways हो गया है, और total outcomes, तो total outcomes में आप क्या लेंगे, आप 16 में से 3 का सेलेक्शन कर रहे हैं, जो कि 560 है, तो priority आप निकाल लीजिए अब, priority of exactly 1 white equals to 3 C 1 into 2 C 13 upon into 13 C 2 upon 16 C 3, और result क्या आया मेरे पास में, 3 into 72 upon 5 60, clear है बच्चे, तो यह इसका answer है, 4 बंजा 4, 3, 8, 4 बंजा 4, 140, 2, 9, 70, 27 upon 70, 2.7 upon 7, solve कर लेंगे, आप decimal में काटने आप, 21, 6, 0, 0.38, clear है बच्चे, यह probability होगी इसकी, नहीं तो fraction में छोड़ दो, इसे कोई फ्रक्ट नी पढ़ता है, तो यह कोन सा पार्ट लिया हमने इसका, तीन पार्ट होगे, फोर्थ पार्ट, अट लीस्ट वन वाइट, फोर्थ पार्ट, प्रोल्टी ओफ, अट लीस्ट, वन वाइट, तो अट लीस्ट वन वाइट का मतलब है कि, एक वाइट भी हो सकता है, दो वाइट भी हो सकता है, और तीन वाइट भी हो सकता है आपका, अट लीस्ट वन वाइट का मतलब अच्छे यह है कि, कम से कम एक वाइट चाहिए तो तीनों वाइट के तरफ आप जा सकते हैं इसको ट्राइ करो कोशन को देखिए इतने ज़्यादा कॉंबिनेशन में जाने की आपको नीड नहीं है अट लीस वन वाइट का मतलब हो गया कि वन माइनस प्रडिल्टी अफ नॉन वाइट एक तो टोडल होता है किसी चीच के होने और ना होने की संभावना पूरी एक होती है तो आपके पास में वन में से अगर प्रडिल्टी वाइट होने की पॉसिबिल्टी अगर आप नन वाइट अगर प्रडिल्टी वाइट ना होने की प्रडिल्टी को अगर आप माइनस कर दोगे तो पर जो भी rest of probability बचेगी वो आपके पास में at least 1 की होगी, इसमें कि कम से कम वाइट तो हो गाई तो नन वाइट की अगर आप निकालते हैं तो नन वाइट आपका क्या select करोगे? 3 की 3 select कर लोगे 13 rest of 13 में से, this one जो कि आपका 13 factorial है upon 3 factorial है और इंटू 13 minus 3 चुकि अदर दन वाइट 13 है ना वाइल्स आपके पास में से तीन काप selection कर लेते हो तो यह नन वाइट का selection है तो आपके पास में 10 factorial तो solve करेंगे 13 into 12 into 11 into 10 तक तो जाना पड़ेगा आपको और नीचे 3 into 2 into 10 factorial बैठा हुआ है 6 से 2, 13 into 22, clear है बचे, solve करेंगे 26, 2, 26 और दो 28, 286 तो इसके chances क्या है, priority of non-white के 286 एक आपके पास में total outcomes क्या है वो तो आप ऐसे निकालेंगे 16, 3 जो क्या आपका 5, 60 आएगा and probability of non-white 286 upon 5, 60 clear है and probability of at least one white तो 1 में से non-white, 1, 5, 60, solve करेंगे 5, 60 minus 286 upon 5, 60 0 में से 6 गया 4, 15 में से 8 गया 7 and 4 में से 2 गया 2, 5, 60 ठीके बच्चे टू बंजे टू, थ्री ये priority आगी इसके झालल्ड़ halli belki क्या प्री क्या सकता है घच्चे झालL yan झाल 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 फिर्थ कोशिन के हैं लास्ट कोशिन एच बॉल इस आफ डिफरेंट एच बॉल इस डिफरेंट तो डिफरेंट का मतलब क्या हुआ तीन बॉल में से तीन बॉल में से तीनों डिफरेंट कलर का एक वाइट होगा एक एंड एक त्री डिफरेंट बॉल्स कौन कौन से हैं आपके कोशिन में वाइट रेड अन ब्लू और तीन पांच हाट है तीन बॉल आपके पास में पांच वाइट रेड एंड ब्लू थ्री फाइव एट तो तीनों डिफरेंट होने चीए आपका तो इसमें से भी एक बॉल होगा इसमें से भी एक बॉल होगा और इसमें से भी आपका एक बॉल होगा तो सबसे पहले फेवरेबल आउटकम में आप अच्छे देखें तो आप थी में से आप वन ले रहें चीक है तो कि सॉल करेंगे आपके पास में थी फेक्टोरियल वन फेक्टोरियल इंटू टू फेक्टोरियल थी इस कांसर है एंड आप फाइब में से वन लेंगे जो सॉल करेंगे आप फाइब फेक्टोरियल अपन वन फेक्टोरियल इंटू फोर फेक्टोरियल इसका रिजल्ट फाइव है और उसके बाद आपके पास में क्या है वन वाइट यह क्या है वन रेड और यह क्या है वन ग्लू 5— antes पास में 8c1 , 0.8 eightii और अंसर आएगा, два Frances पाउन इंटू سाथ वेक्टोरियल ठीड है तो तीन होँ में से कोह यह का सकता है 5 हो碁 eight होँ में से कोह यह का सकता है तो खुल्मलांगर पास में चांसेस कहें 8,5 13,3 16 प्रविल्टी ओफ एच बॉल एस डिफ्रेंट क्लिरे बच्चे तो सॉल आप करते हैं तो थ्री सी बन इंटू फाइब सी बन इंटू एट सी बन अपॉन थ्री ओट फ सिक्स्टी ओफ एच बॉल इस डिफरेंट इपल्स तो थ्री इंटू फाइब इंटू एट फाइब सी बन इस एकश बीस एच शिक्स्टी चारतिय बारा चार कम चार चार चुग सोला ठीके बच्चे यह इसका अंसर है